तो आपका JSSC का जो CGL है उसके syllabus की बात करेंगे। आप सबको पता होगा JSSC का जो notification out हो गया है पंद्रह तारीख से, जो पंद्रह जनवरी है 2022 से आपका फॉर्म भराना स्टार्ट हो जाएगा। तो उसके जो syllabus क्या है, तो देखो आपको पता होगा हाल ही में जो भी JSSC के द्वारा जो examination होती है उसमें एक मुख्य परीक्षा बस ली जाएगी और उसी के अकॉर्डिंग आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जो भी क्वालिफाई करेंगे उनका और उनको जॉब अलॉट किया जाएगा। सिंपल सा है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे इसमें, तीन मार्क्स का हर एक क्वेश्चन रहेगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है। जैसे कि आपको पता होगा कि जेपीएससी में आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं था, लेकिन इसमें आपका नेगेटिव मार्किंग है, तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना है। कुछ लोग होते क्या एग्जाम के टाइम पे भूल जाते हैं कि इसमें भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, हालांकि उस पर क्वेश्चन पेपर में आपको लिखा रहता है कि नेगेटिव मार्किंग है, तो आप उस सब चीज़ों को ज़रा सा ध्यान रखना और पहले से पता रहेगा तो आपको आइडिया रहेगा बाद में जाके वो क्वेश्चन पेपर पढ़ना वगैरह। मुख्य परीक्षा में क्या क्या होने वाला है, देखो तीन पाली में examination होगा, दो दो घंटे का examination होगा। देखो examination तो टफ होगा ही, क्यों होगा? क्योंकि कंपटीशन बढ़ा है हाल के टाइम पे। लेकिन एक चीज़ मैं बता दूं, देखो कुछ लोगों के पास नेगेटिविटी है कि यार examination सही से कंडक्ट होगा नहीं होगा, या फिर पहले जैसा होगा, या फिर पहले से सेटिंग होगा, क्या होगा। इन सबको छोड़ के पॉजिटिव वे को देखते हैं कि हाँ अच्छा होगा, ये सोच के चलते हैं और देखते हैं syllabus क्या है आगे। देखो पेपर वन है आपका लैंग्वेज पेपर है, टोटल वन ट्वेंटी आपके क्वेश्चन रहेंगे, दो आवर का टाइम रहेगा, साठ साठ ये जो क्वेश्चन रहेंगे इंग्लिश और हिंदी का। ये बेसिकली आपका क्या है, लैंग्वेज पेपर का क्वेश्चन रहेगा, क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, थर्टी परसेंट इसमें आपको लाना कंपलसरी है। उसके बाद सेकंड पेपर है आपका जो आपका लोकल लैंग्वेज, तो इसमें हिंदी और इंग्लिश को हटा दिया गया, तो ये सारे लोकल लैंग्वेज है, इसमें से आपको एक चूज़ करना होगा। अगर आपको कोई पर्टिकुलर लैंग्वेज पे अगर लेक्चर चाहिए तो कमेंट करके जरूर बता देना। पेपर थ्री की बात करें तो पेपर थ्री में है आपका ये सारे, आप देख सकते हो, सामान्य अध्ययन, सामान्य विज्ञान, सामान्य गणित, मानसिक क्षमता जांच, ये आपका बेसिक सा रीजनिंग हो गया कंप्यूटर का और झारखंड से। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, झारखंड का जो जीके वगैरह रहेगा, क्योंकि ये सारे जो टॉपिक है ना सारे लोग लगभग लगभग अच्छे से कर ही लेते हैं, जो जिसमें मार खा जाते हैं स्टूडेंट वो है ये। हालांकि इस बार तो बात किया गया है कि जो लोकल ट्वेल्थ और टेंथ पास करे रहेंगे उन्हीं को फॉर्म भरने के लिए अप्लाई किया जाएगा, अप्लाई कर सकते हैं वही फॉर्म के लिए। तो एक रहेगा कि हाँ झारखंड के स्टूडेंट ही इसमें फाइट करने वाले हैं। नौ सौ छप्पन सीट है, पिछले बार सीट ज़्यादा थे, इस बार सीट कम हुए हैं और आपको पता है काफ़ी टाइम बाद ये फिर से वैकेंसी रिलीज़ किया गया है, तो फिर कब आएगा वैकेंसी इसका कोई गारंटी नहीं है। मे बी अगला इलेक्शन के बाद हो सकता है और जून तक में, जून जुलाई तक में इसका examination हो, हो जाना चाहिए, जहाँ तक मुझे एक्सपेक्ट लग रहा है इस सब चीज़ों को देख के, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सीट वैकेंसी रहने के कारण भी काफ़ी ज़्यादा वर्कलोड बढ़ जाता है कर्मचारियों पे। तो उसके लिए ये अभी क्योंकि काफ़ी टाइम से हुआ नहीं है, एग्ज़ाम हुआ नहीं है और जॉब अलॉट किए नहीं गए हैं, वैकेंसी है, तो काम का बर्डन ज़्यादा रहता है ना एम्प्लॉय में, तो ये करना भी तो ज़रूरी ही है JSSC को। देखो मुख्य परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है क्या क्या है, हिंदी में आपको क्या क्या पूछा जाएगा, वही आपका अनसीन पैसेज रहेंगे, अनुच्छेद रहेंगे और व्याकरण के क्वेश्चन रहेंगे हिंदी में, तीस तीस प्रश्न ऐसे रहेंगे। सिमिलरली इंग्लिश में भी वैसे रहेंगे, तीस तीस पर प्रश्न रहेंगे, अनसीन पैसेज रहेंगे और आपके ग्रामर्स रहेंगे। उसके बाद क्षेत्रीय लैंग्वेज रहेगा, तो क्षेत्रीय लैंग्वेज का ये syllabus आप देख लो, जिसका जो जो लैंग्वेज आप लोग लेना चाह रहे हो, उर्दू का है, जो भी है। देखो इसमें बेसिक सा क्या रहेगा ना, मैं आपको एक फंडामेंटल बता दे रहा हूँ, कोई सा भी लैंग्वेज आप लोगे तो उसमें कुछ आपको लिटरेचर रहेंगे और पोएम्स रहेंगे, उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ ग्रामर उसमें रहेगा ही, और एक दो चीज़ें आपको उसमें ऐड देखने को मिलेगी। तो ऐसे सारे सब्जेक्ट में आपको देखने को मिलेंगे। तो लिटरेचर का काफ़ी ज़्यादा रोल पड़ जाता है, और लिटरेचर आप उसी लैंग्वेज को कनेक्ट करो, उसी लैंग्वेज को चूज़ करो जिसका आपको अच्छा से थोड़ा बहुत आपको आइडिया हो, क्योंकि कुछ लोग रहते हैं वो उनको अभी ऐसे लैंग्वेज जो मान लो मुंडा है, मुंडा जाति के, तो उन्हें मुंडा लैंग्वेज वगैरह आता है तो उनके लिए ठीक है। संथाल है, संथाली लोग हैं तो उनको आता है, तो उन लोगों के लिए ठीक है। लेकिन जिनको नहीं आता उनको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको केवल हिंदी ही आता है, तो इसके लिए थोड़ा सा मेहनत करना पड़ सकता है उनको। बंगाली लैंग्वेज है तो आपको बोकारो वाला जो एरिया है वहाँ पर बंगाली लैंग्वेज बोला जाता है, तो उन सब लोगों के लिए ये लैंग्वेज ठीक है। उसके बाद जो मेन पेपर आपका है ये सामान्य ज्ञान, तो सामान्य ज्ञान में आपको सिंपल सा नॉलेज जीके आना चाहिए, और जीके में बहुत इजी वे में जो जीके वगैरह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इजी क्वेश्चन पूछा जाते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है, आपने पढ़ा है, पढ़ रखा है, नहीं पढ़ रखा है। क्योंकि देखो आप देखोगे पहले बात तो इसमें करंट अफेयर इसी में आ जाता है, फिर उसके बाद विज्ञान से रिलेटेड जो रहेगा यहाँ पर इसी में आपका ज्योग्राफी भी आ जाएगा, इसी में आपका पॉलिटिक्स भी आ जाएगा। देखो प्राकृतिक संसाधन जो आपका ज्योग्राफी वाला है, भारतीय कृषि है, थोड़ा एक दो क्वेश्चन इकोनॉमी को के भी देखने को मिल सकते हैं इसमें। तो सारी चीज़ों का जो मिक्सअप रहेगा सामान्य अध्ययन में रहेगा वो आ जाएगा। सामान्य विज्ञान, देखो सामान्य विज्ञान में ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, टेंथ तक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो अपने आसपास चीज़ों को आप देखते हो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन रहते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स है, पावर है, तो ऐसे क्वेश्चन टेंथ लेवल तक के क्वेश्चन रहते हैं जो कि काफ़ी ईजी वे में रहते हैं। तो जो एनटीपीसी वगैरह का जो एग्जामिनेशन होता है उससे एकदम रिलेटेड रहते हैं, उससे भी थोड़ा से ईजी लेवल के क्वेश्चन थे। एनटीपीसी तो मैंने ज़्यादा हार्ड बोल दिया, जो आरआरसी ग्रुप डी का जो एग्जामिनेशन होगा ना उससे भी ईजी वे में जो आपके सामान्य जो जनरल साइंस के इसमें क्वेश्चन को देखने को मिलेंगे। बात करें सामान्य गणित तो टेंथ लेवल का गणित रहेगा, तो इसमें गणित ज़्यादा हार्ड नहीं रहने वाला है, लेकिन आपको ज़रा सा कुछ टॉपिक्स पे अच्छे से कमांड करके रखना है, जैसे साइन थीटा ट्रिग्नोमेट्री पे कमांड करना है और पाइप एंड पिस्टन हो गया, तो इस पे आपको थोड़ा सा कमांड करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ से कुछ थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चन बन जाते हैं, उतना ट्रिकी नहीं रहता है मगर वो देखने में लग जाते हैं, क्वेश्चन लंबा लिखा रहता है ना तो थोड़े से ट्रिकी लगने लग जाते हैं। और जैसे ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन आ जाता है, हाइट से आ गया, डिस्टेंस से आ गया, तो ये क्वेश्चन थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड जैसे लगने लग जाते हैं। कुछ ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तीन चार टाइप के, तो वो तो काफ़ी ईजी में बन जाते हैं, लेकिन एक बार समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है उनको। फिर रीजनिंग में देखो तो रीजनिंग में काफ़ी ईजी क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग तो सबको ही कर ही लेता है। देखो यहाँ पर क्या होता है ना, सबको ये कर लेता है, सामान्य गणित जो मैथ्स रहता है वो, रीजनिंग और कंप्यूटर, कंप्यूटर क्वेश्चन बहुत ईजी पूछे जाएंगे। टेंथ लेवल के एम एस ऑफिस वगैरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इंटरनेट से कौन सा इंटरनेट ब्राउज़र है ये वगैरह, विंडोज़ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ईजी रहते हैं। और जो आपका रीजनिंग से क्वेश्चन रहते हैं बहुत ईजी लेवल में, जो आपका कोडिंग रहेगा, जो अल्फ़ाबेटिक कोडिंग रहेगा, फिर सिलोजिज्म वगैरह कुछ दे दिए जाएंगे या फिर मिरर इमेज वगैरह करके दे दी जाती है।
और जो गणितीय तर्क शक्ति रहती है तो उससे क्वेश्चन आ जाते हैं, या फिर अंक का जो रहता है सीक्वेंस सीरीज से, तो उससे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो काफ़ी ईजी वे में क्वेश्चन रहता है, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं रहता। तो मेन इंसान कहाँ पे मार खा जाता है कैंडिडेट, वो है सामान्य विज्ञान में। हालांकि सामान्य विज्ञान भी सबका बहुत बेहतर रहता है। मेन यहाँ पर दिक्कत आती है झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान, क्योंकि इसका टॉपिक हो जाता है काफ़ी ज़्यादा वाइड, काफ़ी बड़ा हो जाता है। भूगोल है, इतिहास है, झारखंड से रिलेटेड सारी चीज़ों को आपको इसमें कवर करना है। हालांकि हमारे चैनल में कई सारे वीडियोस डली हुई है, ज्योग्राफी के भी, हिस्ट्री के भी, तो आप उसको जाकर रेफर कर सकते हो और उन वीडियो को देख सकते हो। और अगर कोई पर्टिकुलर टॉपिक में अगर आपको दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट करो ना, मैं उस पर्टिकुलर टॉपिक पे आप लोगों के लिए वीडियो ले आऊँगा। और मैं ज़्यादा से ज़्यादा बोलता हूँ कि आप बुक पे ज़्यादा डिपेंडेंट रहो। हाँ ठीक है, आपको ऑनलाइन क्लासेस देखने को मिलते हैं, आप बोलो जिस टॉपिक पे आपको डिफिकल्टी आ रही है उसको लेके आप ऑनलाइन क्लासेस करो। हालांकि देखो लेक्चर तो अपलोड हो ही जाते हैं, प्लेलिस्ट अपलोड हो जाती है, लेकिन आप उन्हीं सब चीज़ों को देखो जिनका आपको रिक्वायरमेंट नहीं, रिक्वायरमेंट है। ऐसा नहीं कि सारे वीडियोस को आप देखने बैठ जाओ, अपना आपको टाइम भी देखना है ना, आपके पास टाइम भी कम रखता है रहता है, उसके बाद रिवाइज भी करना रहता है, तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और बेसिक सा यही है। फिर उसके बाद जो यही जो मेन है उसका जो syllabus है, तो ये चीज़ आप syllabus देख लो और इसके अकॉर्डिंग आपको preparation करना है। तो बस यही था। और जैसे ही कोई अपडेट और न्यू अपडेट होगी तो मैं आपको जरूर अपडेट करूँगा उसको लेके। और कोई भी हेल्प चाहिए तो कमेंट करो, मैं हूँ यहाँ पे आप सबको हेल्प करने के लिए। चलो मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा लूँगा। जय हिंद।